उत्तराखंड कांग्रेस के भीतर अब वर्चस्व की लड़ाई एक बार फिर से होने जा रही है। वर्चस्व की लड़ाई का सीधा सा कारण है नेता प्रतिपक्ष की कुर्सी। इस कुर्सी पर ऐसे चार दिग्गज नेताओं की नजरें गड़ी हुई हैं जो राजनीति के धुरंधर खिलाड़ी माने जाते हैं। दो गुट उत्तराखंड कांग्रेस में सक्रिय है, खेमेबाजी इन दोनों गुटों के बीच जारी है। नेता प्रतिपक्ष की कुर्सी को लेकर तलवारें एक बार फिर से खिंच गई हैं। क्या हरीश रावत भारी पड़ेंगे अपने प्रतिद्वंदी प्रीतम सिंह पर? ये कुछ ऐसे सवाल हैं जिनका जवाब तलाशने की कोशिश हमारी ये रिपोर्ट कर रही है। प्रीतम सिंह चुनाव जीत गए हैं चकराता से लगातार पांचवी बार। अपना दावा नेता प्रतिपक्ष की कुर्सी पर वो जता रहे हैं, क्योंकि पिछले विधानसभा में भी वो नेता प्रतिपक्ष थे। जब इंदिरा हृदयेश का देहांत हो गया था तो ये जिम्मेदारी प्रीतम सिंह को मिली थी। हरीश रावत चुनाव हार गए हैं, लेकिन अपने किसी चहेते को वो ये जिम्मेदारी दिलाना चाहते हैं। होगा क्या किसी को नहीं मालूम, लेकिन इस कुर्सी के फेर में कांग्रेस के दोनों गुटों के बीच एक बार फिर से तलवारें खिंची हुई हैं। पूरी खबर, पूरा प्रकरण मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मेरा आपसे आग्रह है, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए। नमस्कार, मैं हूं Manmohan"Bhatt. उत्तराखंड विधानसभा का बजट सत्र 29 मार्च से शुरू होने जा रहा है। ये एक छोटा सत्र है, लेकिन इस छोटे सत्र में बड़े-बड़े दिग्गज अपनी प्रतिष्ठा बचाने की कोशिशों में लगे हुए हैं। बीजेपी ने मंत्रिमंडल का गठन कर दिया और साथ में विधानसभा की कार्यवाही सुचारू रूप से चले, इसके लिए जिम्मेदारी पूर्व विधानसभा अध्यक्ष और ऋषिकेश के विधायक प्रेमचंद अग्रवाल को सौंपी है। संसदीय कार्य मंत्री की हैसियत से प्रेमचंद अग्रवाल विधानसभा की कार्यवाही में सरकार का बचाव करेंगे। लेकिन कांग्रेस अभी तक अपने नेता प्रतिपक्ष का चयन नहीं कर पाई है। वास्तव में नेता प्रतिपक्ष की कुर्सी पर कांग्रेसियों की नजर लंबे समय से बनी हुई है। चार ऐसे दिग्गज प्रभावशाली नेता हैं जो इस बार इस कुर्सी के लिए अपना मजबूत दावा पेश कर रहे हैं। प्रीतम सिंह, जो चकराता से लगातार पांचवी बार विधायक बने हैं, वो इस कुर्सी का स्वाभाविक दावा पेश करते हैं। वो कहते हैं कि चूंकि पिछले सदन में भी वो नेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी निभा रहे थे और प्रदेश अध्यक्ष से उन्हें हटा दिया गया था, तो इस बार भी उनको ही स्वाभाविक रूप से मौका मिलना चाहिए।
हरीश रावत के प्रबल समर्थक हैं धारचूला क्षेत्र के विधायक हरीश धामी। हरीश धामी की मजबूत पैरवी खुद हरीश रावत करते हैं। हरीश धामी इस कुर्सी के लिए अपना दावा पहले ही पेश किया था बयान देते हुए। उसके बाद प्रीतम सिंह ने कहा था कि कांग्रेस का शीर्ष नेतृत्व या कहें कि दिल्ली दरबार अगर हरीश धामी को यह जिम्मेदारी सौंप देगा तो वो उनके पीछे सदन में खड़े हुए नजर आएंगे। लेकिन हम सब जानते हैं हरीश धामी की मजबूत पैरवी हरीश रावत कर रहे हैं और हरीश रावत की राह में प्रीतम सिंह सबसे बड़ी अड़चन है। कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष हैं तिलक राज बेहड़, पूर्व कैबिनेट मंत्री रहे हैं, वर्तमान में किच्छा विधानसभा सीट से चुनाव जीत गए हैं। वो चाहते हैं कि उनको ये कुर्सी मिले, उन्होंने भी अपना दावा पेश किया है। कांग्रेस किस पर दाव लगाएगी ये तो कहा नहीं जा सकता, लेकिन इन तीनों के साथ-साथ कांग्रेस में वापसी करने वाले यशपाल आर्य ने भी अपना दावा पेश किया है। यशपाल आर्य भारतीय जनता पार्टी में भी घूमकर आ चुके हैं और पांच विधानसभा चुनाव लगातार जीते हैं। इस बार भी यशपाल आर्य बाजपुर विधानसभा सीट से चुनाव जीत गए। हालांकि उनकी जीत का अंतर बहुत मामूली रहा, लेकिन फिर भी लगातार पांचवी बार सदन में पहुंचने वाले वो ऐसे नेता हैं जो कांग्रेस के ही प्रभावशाली नेता प्रीतम सिंह की बराबरी करते हैं। प्रीतम सिंह और यशपाल आर्य में बड़ा अंतर यह है कि प्रीतम सिंह ने कांग्रेस का दामन कभी नहीं छोड़ा जब से उत्तराखंड बना है, और यशपाल आर्य 2017 का चुनाव बीजेपी के टिकट से लड़े थे, वहां मंत्री बन गए थे, लेकिन चुनाव से ऐन पहले वो बीजेपी छोड़कर कांग्रेस में आ गए थे। अब क्या यशपाल आर्य को कांग्रेस में वापसी करने का इनाम मिलेगा या प्रीतम सिंह को वफादारी करने का लाभ होगा? यह देखना बहुत दिलचस्प होगा कि इन चार नेताओं में किसके पक्ष में ज्यादा तवज्जो कांग्रेस का दिल्ली दरबार कहता है। वैसे दोनों खेमे, चाहे हरीश रावत हो या प्रीतम सिंह हो, वो अपने अपने दावे, अपने अपने समर्थन में ज्यादा विधायकों की दौड़ कराने की पूरी कोशिश करते हैं। अविनाश पांडे जो उत्तराखंड हाल फिलहाल में आए थे, जिन्होंने तमाम तरीके की समीक्षाएं की, हार के संदर्भ में समीक्षाएं की, उनके पास भी पूरी रिपोर्ट है और उनको भी इशारा शायद दिल्ली दरबार ने किया होगा कि वो आकलन करे कि किसका पक्ष सदन के भीतर ज्यादा मजबूत है। जाहिर सी बात है, सदन के भीतर की जो कार्यवाही होती है उस कार्यवाही में नेता प्रतिपक्ष का रोल बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि सरकार को घेरने की जो उसकी रणनीति होती है, तमाम विपक्षी विधायक उनके पीछे चलते हैं। अगर सदन के भीतर कोई हल्की बात हो जाए या कहीं लचीला रवैया अपना लिया जाए तो पार्टी हाशिए पर खड़ी नजर आ सकती है। इसलिए विपक्ष का मजबूत होना तो जरूरी है, लेकिन नेता प्रतिपक्ष का मजबूत होना उससे भी ज्यादा जरूरी है। ये देखना बहुत दिलचस्प होगा कि अपने तेवरों को दिखाते हुए कौन सा वो नेता है जो इस कुर्सी पर कब्जा जमाता है और जिसको भी कुर्सी मिलेगी, ये देखना बहुत दिलचस्प होगा कि सदन के भीतर की कार्यवाही में वो कितना प्रभाव छोड़ पाता है। प्रीतम सिंह को पुराना अनुभव है। वैसे अगर अनुभव की बात करें तो यशपाल आर्य के पास भी भरपूर अनुभव है। वो न सिर्फ पांच बार के विधायक हैं बल्कि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष भी रह चुके हैं और इसके अलावा वो एनडी तिवारी की सरकार में विधानसभा अध्यक्ष की कुर्सी भी संभाल चुके हैं और मंत्रिमंडल में वो लगातार शामिल रहे हैं, चाहे वो त्रिवेंद्र सिंह रावत, तीरथ सिंह रावत या हर या पुष्कर सिंह धामी का मंत्रिमंडल हो और या फिर हरीश रावत और विजय बहुगुणा का मंत्रिमंडल हो। तो यह देखना बहुत दिलचस्प होगा कि कांग्रेस किस नेता पर अपना दाव लगाती है। और एक बार मैं वही बात दोहराता हूं कि क्या कांग्रेस इन चार नेताओं में से किसी एक का ही चयन करेगी या किसी अन्य पर अपना दाव खेल सकती है। देखना यह भी बहुत दिलचस्प होगा कि नेता प्रतिपक्ष के अलावा वो नेता कौन है जो कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष बन सकता है, क्योंकि जिस तरीके से दिलचस्पी तमाम विधायकों ने नेता प्रतिपक्ष बनने के लिए दिखाई है, वैसा उतावलापन, वैसा जज्बा प्रदेश अध्यक्ष बनने के लिए दिखाई नहीं दिया है। जाहिर सी बात है, संगठन चलाने के लिए शायद ज्यादा मशक्कत करने की आवश्यकता है और नेता प्रतिपक्ष कहीं ना कहीं प्रोटोकॉल के हिसाब से ज्यादा मजबूत और ज्यादा सम्मानित पद हो सकता है, इसलिए नेता प्रतिपक्ष की कुर्सी के लिए ज्यादा हलचल मची हुई है कांग्रेस के भीतर। तो यह देखना बहुत दिलचस्प होगा कि किसके सिर पर नेता प्रतिपक्ष का ताज शीर्ष नेतृत्व कांग्रेस का पहनाता है। साथियों, आज की हमारी इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। अगले रिपोर्ट में आपसे एक बार फिर मुलाकात करेंगे, लेकिन जाने से पहले हमेशा की तरह दो विशेष आग्रह। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए और ये रिपोर्ट अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर करके अपने मित्रों तक जरूर पहुंचाइए। अगले रिपोर्ट में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।